एक साल अवसरवादिता सिद्धांत विहीन समझौता के कारण राजनीतिक अस्थिरता उत्पन्न हुई है, जिसके कारण प्रशासनिक अराजकता फैला है, अपराध भ्रष्टाचार चरम पर है और आज 5000 से ज़्यादा लोगों को गोली का शिकार होना पड़ा। ये जांच उच्च स्तरीय करावे, सत्य सामने आएगा। थाने में केस तक दर्ज नहीं होता है। सरकार अपनी रिपोर्ट वर्गलाने का, भरमाने का जारी कर रही है। पूरी तरह से शासन ठहर गया, विकास रुक गया। 1700 करोड़ का भ्रष्टाचार पानी में दह रहा है। 1600 करोड़ का एम्बुलेंस घोटाला को दोबारा अवसर दिया जा रहा है और जिसका पैसे की लूट करने वाले, पुल दहाने वाले का प्रमोशन किया जा रहा है। यही सरकार की उपलब्धि है। शिक्षकों पर लाठीचार्ज, 10 लाख नियुक्ति का मामला को आवाज दबाने का प्रयास, लोकतंत्र के पक्ष में शांतिपूर्ण आंदोलन करने वाले को लाठी तंत्र से दबाने का प्रयास, यही तो उपलब्धि है इनका। ये उपलब्धि पूरी तरह से राजतंत्र, वंशतंत्र और भ्रष्टाचार का शिकार एक वर्ष की ये महागठबंधन की सरकार।
ये सदन में कांग्रेस नेता है राहुल गांधी, उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले मैं मणिपुर गया था, लेकिन हमारे पीएम आज तक नहीं गए क्योंकि उनके मणिपुर भारत नहीं है और मणिपुर को उन्होंने दो भाग में विभाजित कर दिया है।
राहुल गांधी जी, विपक्ष की अगर जो आप ईमानदारी से भूमिका निभाते तो बहत्तर दिन में आपको न्यूज नहीं मिलता। कोई प्रशासन की कमजोरी है, एक सजग विपक्ष बहत्तर घंटे के अंदर सरकार को सजग करता है, सरकार की खामी कमी को उजागर करके सरकार को उसे सुधारने का और ठीक करने का अवसर देता है। लेकिन आप विपक्ष की भूमिका तो निभाते नहीं हैं, सिर्फ नाटक नौटंकी करते हैं। अवसर मिलता है तो विदेश का दौरा करेंगे। क्यों भूमिका नहीं निभाया है? और आज जिस मणिपुर में एक घटना को लेके आप, जो प्लांट घटना है, मानवता को शर्मसार करने वाली घटना है, छाती पीट पीट कर बोल रहे हैं। आज बिहार के अंदर एक दलित की बेटी का चीरहरण हुआ, उसको भी नग्न करके बाहर निकाला गया। आज खुल कर करके एक दलित की बेटी का पति के सामने सामूहिक बलात्कार किया। तुष्टिकरण की राजनीति की आपकी सरकार एक्शन नहीं ले पाती है। नरसंहार हो रहा है, रोज दर्जनों हत्याएं हो रही है। आपकी आवाज बिहार के प्रति क्यों बंद है? क्या बिहार देश का हिस्सा नहीं है? क्या बिहार में महागठबंधन के धृतराष्ट्र की भूमिका निभाने वाले लोगों को दिखाई नहीं पड़ता है? बिहार के अंदर लोकतंत्र पर लाठी चलती है, यहाँ के नौजवानों के प्रतिभा को दमन किया जा रहा है।
क्या ये दिखाई नहीं पड़ता? एक आवाज क्यों सदन में नहीं निकलती है? सदन के बाहर भी नहीं, सदन के अंदर भी नहीं। बिहार की उपेक्षा बिहार की जनता जवाब देगी। मणिपुर के साथ बिहार पर भी आपका चिंतन नहीं, विपक्ष की भूमिका नकारे विपक्ष होने के नाते आज आपकी भूमिका पर लोग विश्वास नहीं करता।
ये अरविंद केजरीवाल ने कांग्रेस को चिट्ठी लिखा और धन्यवाद कहा जिस तरीके से दिल्ली में बिल को लेकर विरोध किया, उनको लेकर धन्यवाद किया।
ये अरविंद केजरीवाल जिस कांग्रेस के विरुद्ध जिनका जन्म हुआ, ये अवसरवादी लोग हैं जो अपने गुरु अन्ना हजारे को भी नहीं बख्शे। आज अरविंद केजरीवाल हो, नीतीश कुमार हो, श्रीमान लालू प्रसाद यादव हो, ये सब कांग्रेस के विरुद्ध राजनीति में जन्म लेकर आगे बढ़े। कांग्रेस मुक्त भारत का संकल्प लेने वाले लोग हैं और आज कांग्रेस युक्त भारत बनाने के लिए ये अवसरवादी सिद्धांत विहीन आज चरित्र की राजनीति करने वाले लोग नहीं हैं। ये चालक नहीं हो सकते, राजनीति का चालक ये लोग कतई नहीं बन सकते। जो चालाकी से राजनीति करता है उसका एक्सीडेंट निश्चित होगा और देश की जनता ऐसे लोग पर अपने भविष्य और भाग्य को सुरक्षित नहीं महसूस करता।